नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ एक दिग्गज ऑटो कंपनी के बारे में, मतलब ऑटो सेक्टर के एक दिग्गज कंपनी के बारे में, जिसका नाम आप पहले ही देख चुके हैं। इसका नाम है maruti सुजुकी। तो इस maruti कंपनी के ऊपर आज बात करूंगा क्योंकि इसमें एक ज़बरदस्त एक ब्रेकिंग न्यूज़ आया है। तो उस ब्रेकिंग न्यूज़ के चलते आज के दिन जब मार्केट ओपन हुआ, मतलब मार्केट जब ओपन, ओपन होने के बाद इस stock में एक ज़बरदस्त उछाल देखने को मिला। तो इसके पीछे क्या रीज़न है और इस जो ब्रेकिंग न्यूज़ है इसके चलते हुए कंपनी के ऊपर कितना इम्पैक्ट बनने वाला है, कंपनी के ऊपर क्या फ़ायदा होने वाला है, उसके सारे डेटा यहाँ पे मैं आपको डिस्कस करूँगा। तो वीडियो को पूरा देखना और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको daily basis stock market information चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो देखते हैं आज के stock के बारे में। तो सबसे पहले मैं चार्ट पैटर्न के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं मार्केट जो ओपन हुआ उसके बाद इस पीरियड में फर्स्ट टाइम जब मार्केट ओपन होने के बाद एक ज़बरदस्त उछाल देखने को मिला। तो उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा गिरावट हुआ। तो इसके पीछे तो आप रीज़न जानते हैं, मार्केट Nifty गैप अप में ओपन हुआ और उसके बाद धीरे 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 डाउन ट्रेंड में आया। तो उसी के कारण भी यहाँ पे भी प्रॉफिट बुकिंग चला, तो इसलिए एक अच्छा खासा डाउन ट्रेंड देखने को मिला। फिर भी देखिए अभी भी मार्केट क्लोज नहीं हुआ, मार्केट अभी भी रनिंग है। तो जो आज का पिछले दिनों में जो इसका प्राइस था, मतलब पिछले दिनों में जो इसका क्लोजिंग प्राइस था, करीबन यहाँ पे देखा देखा जाए तो इसका क्लोजिंग था seven thousand four hundred seventy nine. तो उससे जंप होके कंपनी का जो परफॉर्मेंस हुआ तो उसके देखा जाए तो करीबन वन परसेंट का पॉइंट फाइव परसेंट का जाम यहाँ पे देखने को मिला। मगर यहाँ पे जो ये जो तेज़ी था, इस तेज़ी के पीछे सिर्फ एक ही कारण है, उसका जो कारण है उस कारण को मैं अभी डिस्कस करूंगा। तो चलो पहले देख लेते हैं कारण के बारे में, किसके लिए कंपनी ने इतना अच्छा उछाल दिखाने के लिए इतना उछाल दिखाया। तो यहाँ पे देखिए जो कारण है दिग्गज वेबसाइट माइंड के साइट से आपको पब्लिश किया गया है। तो यहाँ पे देखिए Maruti Suzuki gets nod for its third manufacturing unit in Haryana. Haryana में थर्ड मैन्युफैक्चरिंग यूनिट बनाने वाला है कंपनी। देखिए कंपनी जो प्रोडक्ट बनाएगा, मतलब जिस गाड़ी बनाने के लिए फिर से एक नया मैन्युफैक्चरिंग का यूनिट बना रहा है, तो इसके फ़ायदा कंपनी को मिलेगा, क्योंकि कंपनी जितने गाड़ियाँ बनाएंगे तो उतने उतने सेल करने का टारगेट भी होगा। तो जब जितने सेल करेंगे तो उसको प्रॉफिट होगा, तो प्रॉफिट जितना होगा तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा शेयर होल्डर को मिलेगा। तो इसी का एक इम्पैक्ट आपको भी आज के दिन देखने को मिला। तो इस गुड न्यूज़ के चलते हुए एक उछाल देखने को मिला। देखिए कोई भी कंपनी के ऊपर गुड न्यूज़ आ जाता है और कोई भी खराब न्यूज़ आ जाता है तो उसके ऊपर एक इंटरडे में एक अच्छा खासा उछाल और एक डाउन ट्रेंड भी आपको देखने को मिलता है। तो ये जो न्यूज़ है ये तो मुझे पॉजिटिव, ऑब्वियसली पॉजिटिव न्यूज़ लगा है, क्योंकि कंपनी का जो नया एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट ओपन होने का फाइनल अनाउंसमेंट किया गया है, मतलब ऑब्वियसली जो हरियाणा का जो गवर्नमेंट है उन्होंने प्लान को अनुमति दे दिया है ओपन करने के लिए, तो उसी का कारण यहाँ पे आज के उछाल देखने को मिला। तो यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी एक्चुअली यहाँ पे सारे डेटा आपको मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए maruti सुजुकी इंडिया लिमिटेड जो कंपनी है has got nod for setting up of एक new manufacturing unit in Haryana. Haryana में एक न्यू यूनिट खोलने का एक यहाँ पे कारण बताया गया है। और the chief minister of Haryana, मतलब हरियाणा का जो चीफ मिनिस्टर है उससे परमिशन लेना पड़ता है। तो उन्होंने देखिए मनोहर लाल, उन्होंने परमिशन ऑलमोस्ट दे दिया है। On Saturday said clearance has been given, मतलब ऑलमोस्ट क्लियरेंस दे, दे चुके हैं। और auto major Maruti Suzuki for setting up a new plant over 900 acre place में, मतलब जितने जो लैंड दिया गया है, मतलब जितने सारे जगह इसको दिया गया है मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए, करीबन करीबन 900 एकड़ का वो जगह है। और टोटली यहाँ पे प्लान सैंक्शन भी कर दिया है। इसका जो चीफ मिनिस्टर है हरियाणा का, उन्होंने खुद यहाँ पे मीडिया के माध्यम से बताया है। देखिए यहाँ पे जो इम्पैक्ट आने वाला है तो वो इम्पैक्ट बहुत ज़बरदस्त होने वाला है, क्योंकि कंपनी का जो मैन्युफैक्चरिंग ज़बरदस्त में हो होगा तो कंपनी ज़्यादा क्या करेंगे, वो उसको सेल भी करना पड़ेगा। मैन्युफैक्चरिंग करने से तो कुछ फ़ायदा नहीं, उसको सेल ना करे तो कंपनी को क्या अर्निंग होगा। तो सेल ज़्यादा करेंगे, उसका टारगेट ज़्यादा लेंगे, तो मैन्युफैक्चरिंग करने के बाद सेल ज़्यादा होंगे तो कंपनी को फ़ायदा ही फ़ायदा मिलेगा। तो फ़ायदा जब होंगे तब आपको भी एक अच्छा खासा फ़ायदा मिलने वाला है। तो उसी के बारे में यहाँ पे पूरा डिटेल्स यहाँ पे दिया गया, आप पूरा डिटेल्स देख सकते हैं। तो यहाँ पे कौन सा गाड़ियाँ इसको इस आ, मतलब आ, हरियाणा जो नया प्लांट बनने बनने वाला है, यहाँ पे कौन सा गाड़ियाँ यहाँ पे बनाने वाला है वो भी आप देख लीजिए। मैं पहले आपको पिक्चर दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए सिलेरियो, तो सिलेरियो जो maruti सुजुकी जो सिलेरियो को जो कार्स है वो इस कंपनी के कार, मतलब ये ये जो मॉडल का कार है, ये कंपनी का इस मॉडल का कार वहाँ पे बनाया जाएगा। तो तो ऑलमोस्ट सब कुछ डेट बात हो चुके हैं, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं this is sorry this has been discussed in details with the senior management. जो सीनियर मैनेजमेंट है, मतलब जो सीनियर मैनेजमेंट बात कर, कर ऑलरेडी कर चुके हैं गवर्नमेंट के साथ of the company. He said along with this the company has been given S G S T मतलब जो स्टेट गवर्नमेंट का जो यहाँ पे देखिए state goods and services tax, जो टैक्स देना पड़ता है वो ऑलमोस्ट बात हो चुके हैं for 15 years by the government. मतलब 15 सालों के लिए जो टैक्सेस देना पड़ेगा, मतलब स्टेट, अ, मतलब स्टेट लेवल में जो गुड प्रोडक्शन होंगे उसका जो सर्विस टैक्स देना पड़ेगा, एस जी एस टी आप सभी जानते हैं, एस जी एस टी है, सी जी एस टी है, उसका जो टैक्स देना पड़ेगा उसके ऊपर पूरा बात हो चुकी है। 15 सालों के लिए ऑलमोस्ट बात हो चुकी है। मतलब कंपनी बहुत दिन तक काम करने के लिए पहले से ही एक जो, अ, उसका जो, अ, जितने सारे फॉर्मेलिटीज़ है उसको फिलअप कर चुके हैं। तो कंपनी ऑलमोस्ट, अ, जल्द से जल्द काम करना शुरू कर देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी का जो गाड़ियाँ बनेंगे वो सिलेरियो है, वो 2021 का मॉडल बनेगा। तो वो गाड़ी का मॉडल यहाँ पे डिटेल्स दिया गया है और कंपनी का जो मेन टारगेट है यहाँ पे देख सकते हैं, कंपनी सीएनजी, अ, वेरिएंट के भी, अ, गाड़ियाँ यहाँ पे बनाने वाले हैं। आप सभी जानते हैं गवर्नमेंट का जो मेन टारगेट है वो टोटली जितने सारे डीजल और पेट्रोल का जो कार है वो टोटली बंद करने के लिए और इलेक्ट्रिक व्हीकल और सीएनजी जैसे गाड़ियाँ लॉन्च करने के लिए अनाउंसमेंट किया है, पब्लिश करने के लिए गवर्नमेंट ने एक नोटिस पब्लिश किया है। करीबन उसका टारगेट है 2030 के अंदर, 30-35 के अंदर ज़्यादातर गाड़ियाँ यहाँ पे सीएनजी और इलेक्ट्रिक व्हीकल हो जाना चाहिए। तो इस, इस, इस कंपनी के गाड़ी भी सीएनजी वेरिएंट के ऊपर बनने वाला है, इस जो नया प्लांट है। तो यहाँ पे अच्छा खासा गाड़ियाँ सेल जरूर होने वाला है। तो उसके ऊपर तो बाद में देखा जाए कंपनी किस तरीके से सेल कर रहा है। तो ये एक गुड न्यूज़ था, तो इस गुड न्यूज़ को आपको दिखाना था क्योंकि देखिए कोई भी मार्केट में न्यूज़ आ जाता है तो एक ज़बरदस्त उछाल देखने को मिलता है। तो उस उछाल के पीछे कुछ कारण होना चाहिए और आप पूरा डेटा लेकर ही काम करिए, तभी आपको मतलब ज़्यादा लॉस नहीं होगा, कम लॉस होगा। क्योंकि आप, आप देखिए आप क्या करेंगे, आप इसमें न्यूज़ ना पढ़ के ही आप खरीदारी करना स्टार्ट कर देंगे तो आपको क्या होगा, लॉस ही होगा ना। कोई एक ऐसा न्यूज़ आया जो लॉन्ग टर्म के लिए नहीं, शॉर्ट टर्म के लिए न्यूज़ है, तब आप फंस जाओगे। तो आ, ये जो न्यूज़ है टोटली लॉन्ग टर्म के लिए, तो इस टाइम न्यूज़ के ऊपर आपको स्टडी करना चाहिए और इस टाइप कंपनी के ऊपर आपको स्टडी करना चाहिए। क्योंकि कंपनी का जो परफॉर्मेंस है मैं पहले ही बता चुका हूँ, कंपनी का प्राइस रेंज देखकर आप चौंक मत जाना। कंपनी, प्राइस रेंज जरूर हाई लेवल में है, मगर कंपनी का जो आ, हाई है वो 8329 इसका हाई था और लो था 6400। तो कंपनी बहुत दिनों में एक साइड बेसिस में चल रहा है। मैं एक बार आपको चार्ट पैटर्न दिखा दूँ, यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी बहुत दिन मतलब करीबन 2020, अ, स्टार्ट होने से कंपनी आज तक एक साइड बेसिस पैटर्न में चल रहा है। यहाँ पे देखिए मैं मार्किंग कर दिया हूँ, तो इस मार्किंग में यहाँ पे एक बेसिस में चल रहा है। जब तक इस लेवल को ब्रेक नहीं करते तब तक कंपनी में एक उछाल आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो आप लॉन्ग टर्म निवेशक है तो लॉन्ग टर्म के लिए सोचिए और शॉर्ट टर्म निवेशक है तो आप शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग कर सकते हैं, वो आपका खुद एनालिसिस करके आप ट्रेड कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना। मिलते हैं अगले, अ, stock लेके, तब तक के अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।